नमस्कार, आप देख रहे हैं POLICEWala WEB NEWS और मैं हूं आपके साथ हर्षिता। मध्य प्रदेश विधानसभा आम चुनाव 2023 की डबरा 19 विधानसभा से भाजपा प्रत्याशी इमरती देवी को कांग्रेस प्रत्याशी सुरेश राजे कड़ी टक्कर देते हुए दो हज़ार दो सौ सड़सठ वोटों से करारी शिखर दी है। तो वहीं कांग्रेस प्रत्याशी ने विधानसभा जीत को लेकर विधानसभा की आम जनता का आभार व्यक्त किया है। तो वहीं कार्यकर्ताओं और डबरा विधानसभा की आम जनता को बताया है। चुनाव जीत का प्रमाण पत्र कलेक्टर रिटर्निंग अधिकारी अक्षय कुमार सिंह द्वारा काउंटिंग स्थल पर ही दिया गया। कांग्रेसियों में खुशी की लहर दौड़ गई और मतगणना स्थल से बाहर आते ही कांग्रेस प्रत्याशी सुरेश राजे के जीत के जय घोष के साथ नारे और आतिशबाजी शुरू हो गई। तो विधायक सुरेश राजे ने मीडिया को बताया कि जो विश्वास डबरा की जनता ने मुझ पर जताया है उनको मैं प्रणाम करता हूं। डबरा के विकास के लिए हर संभव प्रयास करूंगा। डबरा को जिला बनाने को लेकर पूछे गए प्रश्न पर जवाब में शिवराज सिंह चौहान ने डबरा में प्रचार के दौरान कहा था कि अगर हमारी सरकार आती है तो डबरा को हम जिला बनाएंगे। अब देखना यह है कि भाजपा कब तक डबरा को जिला बनाती है।
ये जनता की नज़र में एक तरफा चुनाव था, जहां संघर्ष की कोई गुंजाइश नहीं थी, लेकिन जिस तरह के आश्चर्यजनक परिणाम आए हैं, हम सभी लोग पार्टी में चिंतन करेंगे, उसका मनन करेंगे। क्या ये जनता का जनादेश है? जनता कुछ और कह रही है, ईवीएम से कुछ और निकल रहा है। ये हमारे लिए चिंता का विषय है। आ, लेकिन मैं डबरा की जनता जनार्दन को दिल से धन्यवाद दूंगा, जिन्होंने लोकतंत्र की रक्षा के लिए धनबल को हराते हुए जनबल को विजयश्री दिलाई है।
सुरेश राजे
मैं तब भी ज़मीन पर था, आज भी ज़मीन पर हूँ और मालिक से दुआ करूँगा कि मुझे ज़मीन पर ही रहने दे।
जी, जी। तो
आ, देखिए, जो सपने हमने डबरा के लिए संजोए थे, निश्चित रूप से उनमें तो दिक्कत आने वाली है, क्योंकि मैं पिछला तीन साल का अनुभव बताता हूँ कि डबरा के साथ किस तरह का सौतेला व्यवहार किया गया। लेकिन आ, फिर भी मैं उम्मीद रखता हूँ कि मुख्यमंत्री जी जो वचन दे के गए हैं डबरा को कि हमारी सरकार बनेगी तो डबरा को सौगातें देंगे, डबरा को जिला बनाएंगे।
जी, जी।
डबरा को हमने वादा किया था, कन्या महाविद्यालय की हमारी मांग है, पुरानी मांग है। बाईपास रोड डबरा के लिए बहुत अति आवश्यक है। एक अंडर ब्रिज इतने लंबे समय से बाट जो रहा है, ये छोटे-छोटे ज़्यादा बड़े काम नहीं है, सरकार के लिए बहुत मामूली काम है। और सबसे बड़ा काम है, इतनी बड़ी मंडी को वो आज तक कंक्रीट पूरी उसमें नहीं करा पाए, इस कारण जी आए दिन जाम लगता है।
अच्छा, एक
कोई लाडली बहना नहीं है, हम इसको नहीं मानते। किसी तरह का लाडली बहना का कोई बहुत बड़ा असर नहीं है। लाडली बहना से बहुत बेहतर योजनाएं कांग्रेस देने वाली थी। और लेकिन, अ, जिस तरह का मैंने कहा ना, अ, जनता के मन के विपरीत ये पूरे प्रदेश में जनादेश है। अधिकारी कर्मचारी नहीं चाहता था, कांग्रेस वापसी न करे। वो चाहते थे कांग्रेस आए, भाजपा की विदाई तय थी। शिवराज जी मान चुके थे, पूरी भाजपा मान चुकी थी, तभी तो जो मुख्यमंत्री तीन तीन बार से मुख्यमंत्री हो उसको मुख्यमंत्री का चेहरा फेस नहीं करना, ये डर नहीं दिखाता था, डर था। आ, एक और चीज़ बहुत जो हुई है उसका भी असर हुआ है। चुनाव के ठीक एक दिन पहले प्रधानमंत्री द्वारा किसान निधि का पैसा भेजा जाना, ये शुद्ध रूप से रिश्वत है, रिश्वतखोरी है। शुद्ध रूप से ये मामला बनता है वैसे तो निर्वाचन आयोग का, अब लेकिन टीएन सेशन के ज़माने का निर्वाचन आयोग नहीं है। अब आजकल किस तरह का निर्वाचन रह गया है आप समझ रहे हो, लेकिन ये लोकतंत्र के लिए खतरनाक है और विशेषकर मैं कह रहा हूँ ये आने वाले समय में देश के लिए, संविधान के लिए बहुत बड़ा खतरा है, जिस तरह का जनादेश ईवीएम से निकला है।